देखो, अब से आपको रॉ और स्मैकडाउन के शोज को भी किसी प्रीमियम लाइव इवेंट से कम समझने की जरूरत नहीं है। एटलीस्ट ऐसा डब्ल्यू डब्ल्यू चाह रही है। उन्होंने एक एक्सपेरिमेंट किया जो कि उनकी नज़रों में बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल है। जैसा हम देख भी रहे हैं अभी जो रिसेंटली डब्ल्यू डब्ल्यू के शोज हुए हैं मेन वाले, मतलब प्रीमियम लाइव इवेंट की मैं बात कर रहा हूँ, वहाँ पर मैचेस कम रहे हैं और इसकी बजाय डब्ल्यू डब्ल्यू ने वो चीज़ें जो कि शायद प्रीमियम लाइव इवेंट में होती थी किसी जमाने में, उन सारी चीज़ों को रॉ और स्मैकडाउन के शोज पर करना शुरू कर दिया। और डब्ल्यू डब्ल्यू इस रिजल्ट से बहुत हैप्पी रही है कि कैसे वो एक परफेक्ट बैलेंस बैठा पा रहे हैं कि पेपर व्यूज की जो लेंथ है वो भी ज़्यादा लंबी नहीं हो रही और एट the same time कि हम वीकली शोज पर भी फैंस को वो चीज़ें दे पा रहे हैं जो कि वो एक्सपेक्ट करते हैं वीकली टेलीविजन से भी। इसके पीछे की पूरी जो कहानी है वो भी ऐसी है कि डब्ल्यू डब्ल्यू के प्रीमियम लाइव इवेंट या पीपीवी पहले डब्ल्यू डब्ल्यू नेटवर्क पे आते थे, तो वो ऐसे सोचते थे कि यार रॉ स्मैकडाउन के पैसे तो हमें मिल ही गए हैं और अपने डब्ल्यू डब्ल्यू नेटवर्क के सब्सक्रिप्शन बढ़ाने के लिए भी बड़ी बड़ी चीज़ें वहां के लिए सेव करके रखते हैं, इसीलिए वहां पर डब्ल्यू डब्ल्यू अब तक बड़ी चीज़ें करती थी। बट अब एक बैलेंस बनाना है तो रॉ और स्मैकडाउन में भी आप वैसी चीज़ें एक्सपेक्ट कर सकते हो। बट मैं तो ये बोलूंगा भाई पहले स्मैकडाउन के हालात वैसे सुधार लो, क्योंकि चलो ये तो ठीक है आप पेपर व्यू वाली चीज़ें शोज में डाल रहे हो, लेकिन उस शोज की ओवरऑल क्वालिटी भी फिर अच्छी होनी चाहिए। Okay, hello chatters, my name is Rohit and you are watching Wrestle Chatter. Voice of Wrestling के एक और एपिसोड में आपका welcome है। बैश इन बर्लिन में आपको पता है सीएम पंक और ड्रू मैकेंटायर का स्ट्रैप मैच होने वाला है और देखो कितने बढ़िया तरीके से डब्ल्यू डब्ल्यू को अपने इस मैच के लिए स्पॉन्सर मिल चुका है। जो बटिस्टा और ड्रू मैकेंटायर की मूवी है द किलर्स गेम, वहां पे दोनों ही होने वाले हैं। मतलब ऐसा मेजर रोल तो बटिस्टा का ही है और ड्रू मैकेंटायर का भी एक साइड सा कुछ रोल है, वो मूवी में देख के पता चल जाएगा। तो इस मैच को ही स्पॉन्सर कर रहा है ये वाली मूवी, तो ये डब्ल्यू डब्ल्यू के लिए बढ़िया सीन हो गया। और बैश इन बर्लिन की जो प्रिडिक्शंस हैं वो कल स्मैकडाउन के ठीक बाद आ जाएंगे ऑन Spotify, तो आप लोग Spotify पे जाके अभी से एक्टिव एक्टिव हो सकते हो, नोटिफिकेशन ऑन कर सकते हो। बैश इन बर्लिन मुझे लग रहा है लोग थोड़ा कम देख रहे हैं, बट हैं वहां पे बहुत सारी तगड़ी चीजें। चलो जी, डब्ल्यू डब्ल्यू की टी शर्टें कैसी बिक रही हैं उसकी बात कर लेते हैं। तो ये आप ट्वीट देख सकते हो पूरा, नंबर वन पर Roman Reigns आए हुए हैं दोनों स्पॉट पर अपनी ओटीसी वाली टी शर्ट और हुडी के साथ। उसके बाद जॉन सीना की फेयरवेल टूर वाली भी है, रिया रिप्ली की, फिर स्टोन कोल्ड तो भाई हमेशा यहाँ पे रहते हैं, सीएम पंक के रिटर्न वाली। उसके बाद आप पूरी लिस्ट देख सकते हो, Damian Priest, Wyatt Sicks, Randy Orton और जेकब फाटू की भी टी शर्ट है। अब ये वो दौर जा चुका है जब डब्ल्यू डब्ल्यू किसी सुपरस्टार को बेफेस ही रखती थी कि ताकि उसकी मर्चेंडाइज या फिर जो डब्ल्यू डब्ल्यू वैसा वाला रेवेन्यू बनाती है अपने टी शर्ट बेच के या जो भी है, जो भी डब्ल्यू डब्ल्यू के प्रॉप्स वगैरह होते हैं। अब हील सुपरस्टार्स को भी सेम ही वो मिलती है। अब जेकब फाटू ने देखो सिर्फ उनकी इंप्रेसिव परफॉर्मेंस की वजह से ही वो इस टॉप टेन की लिस्ट में है, और क्योंकि Twitter एक ऐसी जगह है जहां पर रोना धोना चलते रहता है, तो अब लोग बोल रहे हैं अरे भाई कोडी रोड्स कहाँ है, लिस्ट से गायब हो गया क्या वो। ये जो मैं आपको Randy Orton की बात बताने वाला हूँ, ये आपकी होप्स बहुत ज्यादा हाई कर देगी Randy Orton के अब रन को लेके, जब वो अपनी बैक को पूरी तरीके से फिक्स करवा के आ चुके हैं। Randy Orton ने पहले भी अपने एक, अपने एक पॉडकास्ट में बोला था कि वो कहते हैं मुझे ऐसा महसूस होता है कि अभी तक तो मैंने अपने डब्ल्यू डब्ल्यू करियर में कुछ किया ही नहीं है, और ये बात Randy Orton जैसा बंदा बोल रहा है जो कि अपने करियर में वैसे भी इतनी सारी चीजें कर चुका है। तो Randy Orton अब ये कहते हैं कि जो गुंथर के साथ मेरा मैच होने वाला है, मैं रिटर्न के बाद मैं अपना पहला प्रॉपर एक तगड़ा वाला मैच मानता हूं, और जितनी अच्छी तरीके से मेरी बैक फील कर रही है शायद लोगों को थोड़ा अजीब लगेगा सुनने में, लेकिन मैं ऐसा फील कर रहा हूँ कि जैसे कि मैं अपनी दोबारा प्राइम में आ चुका हूँ। अब मैं आपको ये समझाता हूँ कि Randy Orton का क्रिएटिव कंट्रोल है कि वो जो चीज़ें चाहते हैं वो उनको मिलेंगी डब्ल्यू डब्ल्यू कंपनी से, भले ही पिछले कुछ महीनों की बुकिंग देख के हमको वैसा लग नहीं रहा हो। अब Randy Orton प्राइम फील करते हैं, Randy Orton ये बोल रहे हैं कि मैं तो भाई अभी बहुत कुछ करना मुझे डब्ल्यू डब्ल्यू करियर में बाकी है, तो आप इमेजिन ही कर सकते हो कि Randy Orton आने वाले टाइम में भी क्या क्या चीज़ें करने वाले हैं। फिलहाल ये कह सकते हैं कि तूफान आने से पहले की शांति है। बाकी बैश इन बर्लिन में देखते हैं अब क्या करते हैं वो। बहुत सारे लोग वैसे उम्मीद तो ज़्यादा लगा नहीं रहे कि वो जीतेंगे, बट Randy Orton बोल रहे हैं ऐसी बात है तो कुछ लॉजिक और सेंस तो होगा ही भाई फिर इसका। कुछ दिन पहले मैंने आपको एक वीडियो में बताया था कि रे मिस्टीरियो कहते हैं कि यार एक बार और अपने बेटे के साथ मुझे उसका मुंह तोड़ने का मौका मिल जाए तो मज़ा आ जाएगा। वो कहते हैं मैं अपने मास्क को ऑन the line रखूंगा और वो अपनी जो मूछ है या अपनी जो उसके हेयर स्टाइल है उसको वो ऑन the line रख सकता है। तो उसका जवाब बेटे की तरफ से आ चुका है। Dominik Mysterio कहते हैं अरे भाई मेरे से ज़्यादा कौन ही चाहेगा कि मैं फिर से अपने डैड का जो है मुंह तोड़ सकूं। और साथ में वो ये भी बोलते हैं कि एक बार और जब मैं अच्छे से अपने बाप को बजा दूंगा तो ये बात प्रूव हो जाएगी कि कौन है greatest Mysterio of all time. मुझे लगता है डब्ल्यू डब्ल्यू इसको इसके ऊपर कैपिटलाइज करने ही वाली है। ये नेवर एंडिंग फ्यूड है मुझे ऐसा लगता है। क्या कभी वो ऐसा पॉइंट आएगा भी जब ये दोनों बाप बेटे कैरेक्टर ब्रेक करके ऐसे टेलीविजन पे साथ में ऐसे खुशी खुशी दिखेंगे? एक वो किसने कर दिया था मैं भूल गया यार, किसी को याद है तो बताना, मैं अपनी वीडियो में बताता था उसे। एक किसी लेजेंड ने साथ में ही फोटो खींच कर डाल दी रे मिस्टीरियो Dominik Mysterio की, बिल्कुल मजे से हैं दोनों, और वो भी बंदा बीच में खड़ा कौन था वो, अच्छा नहीं लगता फिर ऐसे देख के ना, वो ऐसा लगता भाई हम तो कैरेक्टर के हिसाब से स्टोरी लाइन देख रहे हैं, फिर ये हमको क्या चीज़ बता रहे हो, जबकि पता है सब कुछ फिर भी। Jinder Mahal राज देसी का क्या सीन चल रहा है तो मैं आपको अपनी वीडियोस में बताते रहता हूँ। इंडी शोज के अंदर वो क्या कर रहे हैं, सतनाम के साथ वो जो ट्रिपल ए प्रमोशन में जाके टैग टीम चैंपियन बन चुके हैं। अब वो ऑल एलीट रेसलिंग कंपनी में भी क्या आ सकते हैं। अब इसकी स्टोरी बहुत इंटरेस्टिंग है, आपको पता है वो जो सेथ रॉलिंस और Jinder Mahal का मैच सेटअप हुआ था उसके पीछे कैसा बिल्ड था, जहां पर उन्होंने बोला था who the F is Hook करके उन्होंने उनका मजाक उड़ा दिया था। हुक ने वैसे ऑल इन में चैंपियनशिप जीती, जिसके बाद जिंदर ने ट्वीट करके उनको कॉन्ग्रेचुलेट किया था। तो अब जो ब्रिजेस है ऐसा लग रहा है वो बर्न नहीं हुए हैं, वो ऑल एलीट रेसलिंग कंपनी में जा सकते हैं। और जिंदर ने यही बोला कि क्योंकि पिछले काफी सालों से मुझे रेसलिंग करने का ज्यादा मौका ही नहीं मिला, तो अब इस वजह से पहले मैं अपने आप को उस जोन में लेके आ रहा हूं कि पहले मैं अच्छे से रेसल करना शुरू कर दूं और उसके बाद मैं किसी और बड़ी चीज के लिए फिट हूं। अभी मैंने किसी भी मेजर प्रमोशन जैसे कि T N A, A W, N J P W या फिर और किसी जगह पर ज्यादा बात की नहीं है, मैं अपनी डेट्स को एंजॉय कर रहा हूँ, मैं अपनी फैमिली के साथ भी टाइम स्पेंड कर पा रहा हूँ। तो जिंदर का प्लान तो है और मुझे लगता है जि-, जिस तरीके से हमने पास्ट में चीजें देखी हैं, टोनी खान भी ज्यादा कुछ ऐसा रखते नहीं है कि भाई अरे उसने वैसा बोला था ऐसा बोला था, उनको बस दिखना चाहिए कि क्या उस चीज से हम हेडलाइंस में आ सकते हैं। और डेफिनेटली ये बात तो है ही कि अगर जिंदर ऑल एलीट रेसलिंग में आते हैं तो हेडलाइंस के अंदर तो वो जरूर आएंगे, और अगर वो हुक के सामने भी खड़े होते हैं। अब AEW उस पर कितना कैपिटलाइज करती है फिर वो देखने वाली बात होगी। धीरे धीरे करके वो पुराना वाला फिन बैलर शायद वापस आ रहा है जजमेंट डे से अलग होने के बाद, जजमेंट डे से अलग होने के बाद या फिर नई जजमेंट डे बनाने के बाद। ये लाइव इवेंट में आप उनकी एंट्रेंस देख सकते हो, जेडी मैकडोना, फिन बैलर, ये सारे लोग जो है साथ में आते, साथ में आ रहे हैं, कार्लिटो। और यहाँ पे उनकी पैंट पे वो जो प्रिंस वाला जो उनका लोगो है, जो आइकॉन है, जो भी आपको उसको बोलना हो, वो चीज़ हम यहाँ पे देख सकते हैं, जो कि हमने इससे पहले जजमेंट डे के टाइम पे वैसे उनको करते हुए देखा नहीं था। अभी बहुत सारे लोग तो ये भी बोल रहे हैं, इवन बहुत सारे लोग ये मान रहे थे कि फिन बैलर का सीधा ही बेट्रे करने के बाद डेमन प्रीस्ट को, वो तगड़ा वाला पुराना वाला कैरेक्टर आ जाएगा, हील वाला वो आ जाएगा, वो उन्होंने किया नहीं। मुझे लगता है जजमेंट डे के अंदर अभी बहुत कुछ रस है जिसको निचोड़ना बाकी है। जब डब्ल्यू डब्ल्यू को ऐसा लगेगा कि ठीक है अब जजमेंट डे में कुछ बचा नहीं है, अब हम फिन बैलर को, उस पुराने वाले फिन बैलर को पुश कर सकते हैं, तो वो डेफिनेटली एक पॉप दिलवाने वाला मोमेंट होगा। फिर ये नई वाली ब्लड लाइन या बैड वाली ब्लड लाइन के लोग थोड़े से पगलाए हुए हैं क्या? डब्ल्यू डब्ल्यू ने खुद ही ट्वीट करके कुछ रिएक्शंस डाले। जेकब फाटो अपने बालों को बुरी बुरी तरीके से हिला रहे हैं, टोंगा लोआ तो अपने आप में है इनफेमस, और साथ में जो टामा टोंगा है उनके कल वाली वीडियो में आपको बताता कैसी एंट्रेंस पे बोलते हुए जाते हैं, तो खुद ही डब्ल्यू डब्ल्यू ट्वीट कर रही है कि किस जोन में ये है। और जे ऊसो ने भी इसके ऊपर रिएक्ट किया, वो बोलते हैं भाई क्या खा रहे हैं ये लोग, ये कुछ ऐसा क्या खा रहे हैं जो इतने ज़्यादा वाइल्ड एक्ट कर रहे हैं। तो ये डब्ल्यू डब्ल्यू ब्लड लाइन को बना ही ऐसे रही है। शुरू में लग रहा था भाई कैसे अजीब अजीब सी हरकतें कर रहे हैं, क्योंकि डब्ल्यू डब्ल्यू स्टाइल में हमने कभी ऐसी चीज़ें फिट होती हुई देखी नहीं। आप इंडीज़ के अंदर बहुत ज़्यादा ऐसे देखोगे, क्योंकि यहाँ पे फिर लोग कैजुअल लोग भी इतना एक्सेप्ट नहीं करते, बट जिस तरीके से ये ब्लड लाइन कैरी कर रही है, ऊपर से फिर उन्होंने कहर भी मचा रखा है, तो अब हाँ लग रहा है कि सूट कर रहा है इन पे सब। आ, वैसे जे उसो की नज़रें सिर्फ ब्लड लाइन के ऊपर नहीं, रिया रिप्ली के ऊपर भी। आपको पता ही है पिछले कुछ हफ्तों से या पहले से भी काफ़ी ये जो जे ऊसो और मामी वाली स्टोरी लाइन बना रहे थे, अब क्योंकि जे ऊसो भी फेस ही हैं और रिया रिप्ली भी फेस बन चुकी हैं, तो डब्ल्यू डब्ल्यू ने पूरी एक वीडियो पोस्ट की जहाँ पर रिया रिप्ली के टैटूज के बारे में बात हो रही है, और यहाँ पे ऊसोज वाले ट्विटर अकाउंट से, जो कि हम अज्यूम कर सकते हैं कि जे ऊसो की तरफ से रिप्लाई है, उन्होंने आई वाली इमोजी को पोस्ट किया हुआ है। अभी एक तरफ वो इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप की तरफ भी भाग रहे हैं, फिर लोग बोलते हैं कि यार ये ब्लड लाइन ओजी वाली ब्लड लाइन को भी रियूनाइट करेंगे, फिर तीसरी साइड बोलती है कि यार रिया रिप्ली के साथ भी ये स्टोरी लाइन दिखा सकते हैं। तो जे ऊसो के पास तो बहुत सारे ऑप्शंस हैं। मतलब लोग ऐसा बोलते हैं कि यार जे ऊसो, मैंने ट्वीट भी किया था कि जे ऊसो को नहीं मिलना चाहिए चैंपियनशिप के मैच ऐसा वैसा, भाई वो बंदा इतना टाइम से एंटरटेन कर रहा है तो डिजर्व तो करता है। भले हाँ ये बात मैं मानूंगा कि यीट करने के अलावा ऐसा नहीं है कि वो बहुत कुछ कर रहे हैं, मैच उनके अच्छे होते हैं, थोड़ा और कैरेक्टर को पॉलिश होने की जरूरत है, लेकिन ऐसे भाई बिल्कुल इग्नोर तो नहीं कर सकते, लोग अप्रिशिएट ही नहीं कर रहे भाई। पच्चीस सितंबर को एक बम फटने वाला है नेटफ्लिक्स के ऊपर। नहीं मंडे नाइट रॉ तो चलो अगले साल आने वाली है, लेकिन नेटफ्लिक्स पर जो मिस्टर मैकमैन वाली डॉक्यूमेंट्री है, जो विंस मैकमैन की डॉक्यूमेंट्री है, वो प्रीमियर होगी। और इसमें हमको ये भी डिटेल्स पता चली है कि इसके छह एपिसोड्स होने वाले हैं एक घंटे के, और इसकी थीम भी समझ में आ गई है फाइनली। एक तो पोस्टर भी देखो भाई क्या खतरनाक बना रखा है इन्होंने, मतलब कितना कितना अप्रिशिएट किया जाए इसको कम है। और कहानी इसकी राइज एंड फॉल वाली होने वाली है विंस मैकमैन के लिए, जैसे उन्होंने पहले कंपनी को पूरा बिल्ड किया और उसके बाद वो एलिगेशंस की वजह से जो भी सारी चीज़ें, इवन अब तो फिर बाद में पता भी चल गया वो सच्ची हैं, तो वो भी हो उसमें इंक्लूड होने वाला। मैं ये देख रहा हूँ कि कितनी ज़्यादा ट्रांसपेरेंट होने वाली है डॉक्यूमेंट्री, क्योंकि अगर इसका पर्पज़ है सिर्फ लोगों को एंटरटेन करना या फिर जो चीज़ें विंस मैकमैन के बारे में उसको इन्फॉर्म करना तो अलग है, लेकिन अगर ये विंस मैकमैन की इमेज को सुधारने के लिए है तो फिर यहाँ पर फिर चीज़ें और कॉन्ट्रोवर्शियल हो सकती हैं, क्योंकि ये बात भी हमको नहीं भूलनी चाहिए कि नेटफ्लिक्स के ऊपर ही डब्ल्यू डब्ल्यू आ रही है, तो क्या पता वो विंस मैकमैन, क्योंकि डब्ल्यू डब्ल्यू क्यों ही चाहेगी कि विंस मैकमैन की जो इमेज है वो बेकार हो, फर्क नहीं पड़ता कि चाहे वो अब कंपनी के अंदर है या फिर नहीं। I think जब भी डॉक्यूमेंट्री आएगी तो इसका भी, इसकी डॉक्यूमेंट्री भी मैं ही बना सकता हूँ, मतलब डॉक्यूमेंट्री की डॉक्यूमेंट्री। वैसे हमारे लिए तो ये बात इतनी ज़्यादा मैटर नहीं करती, लेकिन ओरलैंडो ये वाली जगह का नाम आपको डब्ल्यू डब्ल्यू सुपरस्टार्स बहुत ज़्यादा बोलते हुए सुनेंगे जब वो अपनी जर्नी की बात करते हैं, क्योंकि ओरलैंडो में है डब्ल्यू डब्ल्यू का परफॉर्मेंस सेंटर, जहां से नए टैलेंट्स को रिक्रूट किया जाता है। वैसे तो अलग अलग जगह पर भी डब्ल्यू डब्ल्यू जाके उसको बनाते हैं, लेकिन जो मेन आप बोल सकते हो हब है वो ऑरलैंडो को माना जाता है। बट अब डब्ल्यू डब्ल्यू लास वेगास में भी या तो परफॉर्मेंस सेंटर बनाने वाली है या फिर जो ऑरलैंडो के अंदर सारी एक्टिविटीज होती हैं उसको वहां जाके मूव कर दिया जाएगा। अब दोनों में से भी जो है कंफ्लिक्टिंग रिपोर्ट्स है, इसके बारे में तो कंफर्म कुछ नहीं कह सकता, लेकिन अगर ऐसा है तो ऑरलैंडो के बाद लास वेगस वाले नाम को आप ज्यादा बोलते हुए सुनोगे डब्ल्यू डब्ल्यू सुपरस्टार्स के मुंह से। और पिछले कुछ टाइम में आप देखो लास वेगस के ऊपर डब्ल्यू डब्ल्यू का कुछ ज्यादा ही फोकस है, कुछ तो वहां पे डब्ल्यू डब्ल्यू ने ऐसा ढूंढ लिया लग रहा है। भाई कंफ्यूजन बहुत है कि Roman Reigns का अगला मैच कौन सा होने वाला है। आपको याद होगा जब रेसलमेनिया खत्म हुई थी, Roman Reigns के हाथ से टाइटल चले गए थे, कोडी रोड्स चैंपियन बन गए थे, तो हम सबके दिमाग में यही था कि समर स्लैम अब वो जगह होने वाली है जहां पर Roman Reigns का कोई मैच होगा। मैच होगा मतलब कि ये एक्सपेक्टेड था क्या पता वो पहले भी आ सकते हैं, लेकिन चलो वो चीज़ हुई नहीं। समर स्लैम में Roman Reigns का रिटर्न ही हो गया। एक टाइम पर फैंस एक्सपेक्ट कर रहे थे कि सोलो सिकोआ और Roman Reigns का मैच समर स्लैम में होगा, जब सोलो सिकोआ ने अपने रंग दिखाने शुरू कर दिए थे, बट अब वो समर स्लैम में वापस आए हैं, दो हफ्तों के लिए आए, उसके बाद फिर से Roman Reigns गायब हो चुके हैं। अब बैश इन बर्लिन में तो पता है उनका आने का कोई चांस तो यहाँ से लग नहीं रहा, बट अब बैड ब्लड वाले शो की जब बात आती है जिसको वो नाम के साथ ही जोड़ा जा रहा है ब्लड लाइन से, तो Roman Reigns का वहां पे क्या स्टेटस रहने वाला है? तो करंटली सिनेरियो को देखते हुए सोलो सिकोआ, जेकब फाटू, ये सारे नेम है जिनके साथ डब्ल्यू डब्ल्यू Roman Reigns को डाल सकती है। लेकिन एक नोट करने वाली बात यह कि सोलो सिकोआ के मैच के रूमर्स हम रेसलमेनिया के लिए सुन रहे हैं, या रेसलमेनिया के लिए नहीं तो किसी और बड़े शो के लिए। जेकब फाटू के सामने अभी Roman Reigns को डाला नहीं जाएगा क्योंकि अभी डब्ल्यू डब्ल्यू स्टोरी लाइन को और अच्छे से कुक करने वाले हैं। तो फिर यहाँ पर एक ही पॉसिबिलिटी बनती है कि बैड ब्लड में कोई हेल इन ए सेल वाले मैच तो मुझे लग नहीं रहा भाई Roman Reigns की थीम पे होने वाला है। ऐसा हो सकता है कि एक multi person match Roman Reigns का हो, वो भी डब्ल्यू डब्ल्यू बचा के रखेगी अपने आने वाले सर्वाइवर सीरीज के शो के लिए, जहां पर bloodline versus OG bloodline का मैच होगा। तो फिर ऐसा कुछ आप एक्सपेक्ट कर सकते हो बैड ब्लड में, अगर Roman Reigns का मैच हो रहा है कि शायद उनको किसी एक पुराने वाले ब्लड लाइन के मेंबर के साथ पेयर कर दिया जाए, क्या पता जिमी ऊसो तब तक वापस आ जाएं, या क्या पता जे ऊसो आके Roman Reigns को ज्वाइन कर लें अगर उस दौरान कुछ ऐसा होता है कि इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप के लिए जे ऊसो कोई ब्लड लाइन के मेंबर्स कॉस्ट कर दे, तो कार्ड पे एक मैच हो जाएगा Roman Reigns का। बट अगर ये चीज़ भी डब्ल्यू डब्ल्यू स्किप कर रही है तो भाई फिर क्राउन जूल ही वो जगह बनती है जहां पे आप थोड़ा सा रिलैक्स होकर बैठ सकते हो कि भाई यहाँ पे तो Roman Reigns का मैच होगा ही, क्योंकि ऑब्वियसली उसके पीछे रीजन ये है कि सऊदी के लोगों की तरफ से थोड़ी सी डिमांड ज़्यादा चली जाती है। तो वही है, ऐसा लग रहा है Roman Reigns का रिटर्न हुआ तो सही, लेकिन उसके बाद जो प्रोग्रेशन है स्टोरी लाइन की वो ऐसे धक्के खा खा के हो रही है, जो कि कई मौकों पर सही भी रहता है, लेकिन पर्सनली यहाँ पे मुझे वो पसंद नहीं आ रहा, वो मैंने आपको कल वाली वीडियो में बताया था। अब देखो भाई सस्पेंस तो इसके अराउंड बहुत है, Roman Reigns आगे कैसे जाएंगे क्या करेंगे, क्योंकि जो भी बातें हम ब्लड लाइन की स्टोरी लाइन के बारे में सोचते हैं फिर जब एक्चुअल में कुछ होता है तो वो उससे तो अलग ही निकलता है। फ्रैंकफर्ट में ही डब्ल्यू डब्ल्यू का लाइव इवेंट हुआ और यहाँ पे ना ट्रिपल एच ने एक ट्वीट किया, इसका कैप्शन आप रीड करो तो ये ट्वीट ये वीडियो में कुछ ऐसा है कि वहां से ना फैंस ट्रिपल एच की तरफ देख के बोल रहे हैं ऐसा कि जैसे उनको शोर दिखा रहे हैं कि देखो हम इतने ज़्यादा लाउड है, और कोडी रोड्स से कहते हैं कि ऐसा इमेजिन करो कि जैसे कि कैमरा के पीछे ट्रिपल एच है। अब यहाँ पे जो वर्ड्स लिखे हैं ट्रिपल एच ने वो है I definitely hear you, और अगर आपको आज से कुछ टाइम पहले का याद हो तो ये ट्वीट भी है जहाँ पर ट्रिपल एच ने किसी को सुनने की बात करी थी, वो चीज़ अब तक तो हुई नहीं है। अब ज़्यादा से ज़्यादा आप एक काम कर सकते हो कि Twitter पे अगर जा रहे हो ऐसे घूमते फिरते तो इस वाले ट्वीट को लाइक, रिट्वीट और कुछ कमेंट कर देना। मतलब हाँ ठीक है, कह सकते हैं कि सारे लोगों की किस्मत या लक जो है वो जर्मनी जैसे क्राउड की तरह नहीं होता, स्पेशली इंडिया वाले लोगों का। तो आप जा रहे हो Twitter पे तो कर सकते हो। कंटेंट बहुत सारा आने वाला है, उसके लिए आप चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दो और तब तक फिर लेते रहो जिंदगी के मजे।